भीनमाल उपखंड मुख्यालय के निकटवर्ती कुशलापुरा गांव के संस्कार विद्या मंदिर उच्च प्राथमिक विद्यालय में राष्ट्रीय कृमि मुक्ति दिवस के तहत गुरुवार को स्थानीय विद्यालय के निदेशक टिकमाराम भाटी की मौजूदगी में विद्यार्थियों को एल्बेंडाजोल की गोलियां खिलाई गई। इस मौके पर टिकमाराम भाटी ने कृमि संक्रमण से बचाव हेतु छात्रों को खुले में शौच नहीं करने की सलाह दी। उन्होंने कहा कि हमेशा शौचालय का प्रयोग करना चाहिए। अध्यापक संतोष कुमार शर्मा ने कहा कि अपने हाथों को खाना खाने से पहले एवं शौच के बाद साबुन से अनिवार्य रूप से धोने चाहिए। राष्ट्रीय युवा स्वयंसेवक भरत कुमार भीटे ने कहा कि कृमि से छात्र के शारीरिक एवं मानसिक विकास में बाधा पहुंचती है। अध्यापक आशाराम चौधरी ने कहा कि कृमि से कुपोषण और खून की कमी होने लग जाती है, इसलिए एल्बेंडाजोल की गोली बच्चों और बड़ों के लिए लेनी चाहिए। इसी प्रकार उमेदाबाद गांव में मॉडर्न पब्लिक स्कूल दोरनाढानी राष्ट्रीय कृमि मुक्ति दिवस मनाया गया। बच्चों को एल्बेंडाजोल की गोली खिलाई। प्रधानाध्यापक अर्जुन धांदल ने बताया कि एल्बेंडाजोल की गोली खाने से शरीर में कोई बीमारी नहीं होगी, इसलिए सरकार अभियान चला रही है। आठ फरवरी को राष्ट्रीय कृमि मुक्ति दिवस मनाया गया। इस मौके पर अध्यापक रमेश कुमार, प्रवीण कुमार, गीता कुमारी मौजूद थे। और उम्मेदाबाद में विद्या भारती उच्च माध्यमिक विद्यालय में निदेशक प्रवीण भाटी एवं प्रधानाचार्य दामोदर नाथ भाटी एवं कोऑर्डिनेटर अभिषेक सिंह शेखावत सहित स्टाफ बंधु मौजूद थे। संवाददाता कांतिलाल मेघवाल, उमेदाबाद, AAPKA News.